नमस्कार फ्रेंड्स, आज हम कुंभ लगन के जातकों के लिए फरवरी का महीना क्या कुछ लेकर के आएगा उसके विषय में चर्चा करेंगे। और वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपसे वही रिक्वेस्ट रहेगा कि जो लोग मेरे चैनल में नए हैं प्लीज़ सब्सक्राइब द चैनल और एक बेल आइकन है उसे प्रेस कर दें ताकि आपको लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशंस मिलती रहे। तो जैसे कि वीडियो के स्टार्टिंग में मैंने आपसे कहा कि इस वीडियो में हम कुंभ लगन के बारे में जो लगन पर आधारित है और फरवरी के महीने में उनको क्या कुछ मिलने वाला है उसके बारे में चर्चा करेंगे। और वीडियो को थोड़ा सिंपल बनाने के लिए इस बार जो है इसे सप्ताह में बांट दिया गया है कि पूरे मासिक राशिफल को जो है <clears throat> वो सप्ताह के रूप में बांट करके चार भागों में विभक्त करके इसको बताया गया है, ताकि आपको जो है वो अपने प्लानिंग जो करनी है या जो भी सावधानियां बरतनी है वो आप अच्छे से ले पाएँ। तो सबसे पहले हम कुंभ लगन के जो लग्नेश है इस महीने शनि महाराज, वो द्वादश भाव में है। और हम बात करते हैं एक से सात फरवरी के बीच में, तो एक से सात फरवरी के बीच में जो गुरु का संचार है वो आपके द्वादश भाव में जो है वो सूर्य शनि का योग बन रहा है। आपके लगन पर गुरु गुरु का संचार हो रहा है और आपके जो ट्वेल्थ हाउस में जो लग्नेश है वो आपके बारहवें भाव में गया है, जहाँ पे सूर्य बुध और शनि तीन ग्रहों का योग बना हुआ है। तो लगन पर गुरु के आने पर और बारहवें भाव में तीन ग्रहों के योग की वजह से जो ये वाला सप्ताह है आपको मिश्र परिणाम देगा। मिश्रित मीन्स कुछ अच्छे परिणाम भी आपको यहाँ मिलते हुए नजर आएंगे और कुछ थोड़ा सा सावधानियां बरतनी होंगी जिसको हम कह सकते हैं कि थोड़ा सा अच्छा आपको परिणाम नहीं मिलेगा। तो मिश्रित से परिणाम मिलेंगे, तो उसको हम समझने की कोशिश करते हैं। सबसे पहले हम समझते हैं कि जो आपके कार्य व्यवसाय है, तो कार्य व्यवसाय में उन्नति व प्रगति के आपके जो है इस हफ्ते जो है एक से सात फरवरी के बीच में मार्ग प्रशस्त होंगे, मतलब आपकी कार्य व्यवसाय में आपको लाभ मिलता हुआ नजर आएगा। और घर में कोई मांगलिक कार्य भी हो सकता है, क्योंकि सेकंड हाउस का लॉर्ड बृहस्पति लगन में गया है, तो देवगुरु जो है वो आपके मांगलिक कार्यों के स्वामी माने जाते हैं। तो लगन पर जाने पर आपके घर में कोई मांगलिक कार्य हो सकता है, जैसे कोई विवाह है, संतान की जन्म उत्सव है, इस तरह का कोई मांगलिक कार्य आप करते हुए नजर आएंगे। कुछ बने हुए जो आप जो आपके कुछ कार्य जो बिगड़े हुए थे पीछे, वो सब बनते हुए नजर आएंगे, मतलब वो कार्य आपके सिद्ध होते हुए नजर आ रहे हैं। यहाँ पर आप किसी उच्च प्रतिष्ठित व्यक्ति से आपका संपर्क इस महीने होता हुआ नजर आएगा। ये इस हफ्ते एक से सात फरवरी के बीच में कोई हायर जॉब से रिलेटेड या कोई हायर पोस्ट में व्यक्ति है, तो उस प्रतिष्ठित व्यक्ति के आप संपर्क में आने से आपके जो है वो कार्यों में सुधार होगा और आपके बिगड़े हुए कार्य बनते हुए आपको नजर आएंगे।
सेकंड हाउस का द्वितीय भाव का स्वामी लगन में गया है तो आपको परिवार का विशेष सहयोग इस हफ्ते प्राप्त होता हुआ नजर आएगा। और सप्ताह के अंत में जो थोड़ा सा आपको सजग रहने की जरूरत है, जो आपके व्यवसायिक क्षेत्र है, जो प्रोफेशनल फ्रंट है, वहाँ पर आपको थोड़ा सा प्रतिकूल वातावरण का सामना करना पड़ेगा। मतलब वहाँ पर थोड़ी सी कंपटीशन है या कष्ट क्लेश की भावनाएं वहाँ पर आपको व्यवसायिक क्षेत्र में दिखाई दे रही हैं सप्ताह के अंत में। आ, लेकिन आपकी जो मान प्रतिष्ठा है उसमें वृद्धि होती रहेगी। और कोई विदेशों से संबंधित अगर आप कार्य करते हैं, एक्सपोर्ट इंपोर्ट का कार्य है या विदेशों से कोई आपकी मित्रता है या किसी से कोई भी तरह का लाभ है तो वो आपको प्राप्त होता हुआ नजर आएगा। और खास करके जो लोग विदेशों में बसे हैं उनके कार्य में उनको प्रगति होती हुई नजर आएगी इस हफ्ते एक से सात फरवरी के बीच में। लेकिन थोड़ा सा मानसिक तनाव हो गया, क्योंकि लग्नेश द्वादशेश हुआ है, ट्वेल्थ हाउस में गया है, तो मानसिक तनाव हो गया या वृथा बेकार की भाग दौड़ हो गया या मन में उदासीनता उचाटता उचाटता बनी रहेगी, उच्चाटन मन में होता रहेगा कि कह सकते हैं कि आपको जो है डिप्रेशन या इस तरह की मन जो है वो खिन्न रह सकता है सप्ताह के अंत में। तो ये मिश्रित सा प्रभाव आपको एक से सात फरवरी के बीच में रहने वाला है कुंभ लगन को वालों के लिए। और उसके बाद हम जो दूसरा सप्ताह आपका आरंभ होगा वो होगा आठ फरवरी से पंद्रह फरवरी के बीच में। अब पंद्रह आठ से पंद्रह फरवरी के बीच में जो आपका लगन का स्वामी है शनि, अब शनि और बुध की जो युति आपके द्वादश भाव में हो होने की संचार होने की वजह से जो है यहाँ आपको वाहन आदि का सुख प्राप्त होता हुआ नजर आएगा कि वाहन के सुखों में आपकी वृद्धि हो रही है। यहाँ पे कोई गाड़ी आप खरीद सकते हैं या किसी भी और भी तरह का जो साधन है वो जो ट्रैवलिंग का है, यातायात का है, उसके साधनों में आपकी वृद्धि होती हुई नजर आ रही है। बुद्धि के कार्य है, क्योंकि बुध आपका शनि के साथ ट्वेल्थ हाउस में गया है, बुद्धि के कार्यों से या मशीन के कार्यों से आपको जो है वो धन प्राप्ति के साधन बनते हुए नजर आ रहे हैं। हालांकि बारहवें घर में गया हुआ बुध जो है वो आपको कह रहा है कि इस हफ्ते जो है वो या इस मास में आप जो है वो अपनी एडवाइस पे अमल ना करके किसी अच्छे मित्र की एडवाइस पे कार्य करें, चाहे वो आपकी धर्मपत्नी है, पति है या आपके माता पिता है या आपके सहयोगी है, तो वो आप उनसे राय लें, उनकी राय पे काम करें और अपनी राय को अभी थोड़ा सा दरकिनार रखें इस हफ्ते। और इस दौरान ही आपका जो आपके भाई बंधुओं से संपर्क बढ़ता हुआ नजर आ रहा है और आप विलास आदि कार्यों में जो है आपका खर्चा अधिक होता हुआ नजर आएगा। लग्जरी या कंफर्ट की चीज़ों पे आप खर्चा करते हुए नजर आ रहे हैं। और लेकिन वही रहेगा, व्यर्थ की भाग दौड़ है, यात्राएं होंगी, यात्राएं आपको करनी पड़ सकती हैं इस हफ्ते। व्यवसाय के संबंध में आपकी चिंताएं वैसी बनी पड़ी हैं, तो ये सब कुछ आपको यहाँ देखने को मिलेगा। और बुध मार्गी होने से, जब बुध मार्गी हो जाएंगे आठ आठ से आठ से पंद्रह फरवरी के बीच में, तो स्वास्थ्य में आपके सुधार होता हुआ नजर आएगा और पारिवारिक सहयोग आपको इस हफ्ते मिलता हुआ नजर आ रहा है। और उपाय के तौर पर जो है वो क्योंकि बुध महाराज आपके मार्गी हो गए हैं तो श्री गणेश संकट चतुर्थी का जो है आप व्रत करें आप, और गणेश जी को षोडश गणपति के रूप में जो है उनको लड्डू हो गया या ध्रुवा हो गया, ये आप चढ़ाते रहें मंदिर में, तो आपको बुध मार्गी के अच्छे परिणाम यहाँ से मिलते हुए नजर आएंगे। <clears throat> उसके बाद हम तीसरे सप्ताह की बात कर लेते हैं, वो है सोलह फरवरी से बाईस फरवरी के बीच में। अब 16 से 22 फरवरी के जो सप्ताह के आरंभ से ही जो है वो आपको जो आपकी विभिन्न आर्थिक योजनाएँ थी उनको क्रियान्वित करने के लिए आपको परेशानी व विलंब का सामना करना पड़ सकता है। मतलब जो भी कार्य आप जैसे आपके जो प्रोफेशनल फ्रंट पर है या व्यवसाय के क्षेत्र में आप काम कर रहे हैं तो यहाँ पर थोड़ा सा कार्य में विलंब होगा आपका, और कार्य आपके सिद्ध होते हुए नजर आएंगे या जो भी आपने योजनाएं बना रखी थी वो सफल होती हुई नहीं नजर आएंगी शुरुआत सप्ताह के शुरुआत में, जिसकी वजह से आपको थोड़ा मानसिक तनाव भी रह सकता है। तो आप मानसिक तनाव में ना जाएं, आपको मालूम है कि कार्य आपके आगे हो जाएंगे, लेकिन अभी ये समय थोड़ा सा सावधानी से बरतने का है। और परिवार में कुछ आपकी उलझनें उत्पन्न होती हुई नजर आएगी, परिवार की तरफ से भी थोड़ा कष्ट दिखाई दे रहा है सोलह से बाईस फरवरी के बीच में। लेकिन जो आपके जो साझेदारी के कार्य हैं और साथ ही साथ जो आपकी पार्टनरशिप से रिलेटेड कोई बिजनेस है या कार्य करते हैं या पति पत्नी का आपका संबंध है, उसमें भी थोड़ी परेशानी बनी हुई और हानि वहाँ हो सकती है। तो आपके जो साझेदारी भी कार्य हैं उसमें आप सोच समझ के आगे बढ़िए, क्योंकि इस हफ्ते थोड़ी सी हानि आपको वहाँ उठानी पड़ सकती है। मन अशांत रह सकता है, असंतुष्टि की भावना यहाँ बनी होगी इस हफ्ते। और ख़ास करके इस हफ्ते जो है आपको वाहन जो है वो बहुत सावधानी से, अगर आप वाहन चलाते हैं तो वाहन को सावधानी पूर्वक चलाएं, क्योंकि एक्सीडेंट के रोग यहाँ बने हुए हैं, चोट का भय बना हुआ है। और अगर इसको हम इस हफ्ते को किसी उपाय के द्वारा सिद्ध कर सकते हैं तो श्री नीलकंठ स्तोत्र का अगर आप पाठ करते हैं तो इस हफ्ते में आपके लिए बहुत उत्तम रहने वाला है। हाँ, तो Kumbh lagna वालों के लिए जो अंतिम सप्ताह है उनका तेईस फरवरी से अट्ठाईस फरवरी के बीच में, तो यहाँ पर लगन पर जो आपके लगन पर सूर्य और गुरु का संचार होगा, क्योंकि सूर्य देव जो है वो जो है अपनी राशि परिवर्तन करके आपके लगन में आ जाएंगे और आपकी जो लाभ स्थान में आपका जो एकादश स्थान है वहाँ पे मंगल और शुक्र का संयोग संचार हो रहा है। तो इसकी वजह से भी आपको बहुत अच्छे और उत्तम परिणाम यहाँ पे प्राप्त होते हुए नजर आएंगे, जिसके रूप में आपके कोई आपने सोची हुई प्लानिंग थी, जो आपकी योजनाएं थी, उसको आप क्रियान्वित करते हुए नजर आएंगे और उस, उसको क्रियान्वयन के साथ साथ जो है आपको कामयाबी जो है वो इस हफ्ते प्राप्त होती हुई नजर आ रही है Kumbh lagna वालों को। नौकरी की बात करें या व्यवसाय की बात करें तो उसमें भी आपकी जो है वो आई चलाई चली रहेगी, मतलब कहीं ना कहीं आपको वहाँ लाभ के अवसर वहाँ से प्राप्त होते हुए नजर आ रहे हैं। और थोड़ा सा सप्ताह के अंत में आप व्यर्थ के जो कार्य है या व्यर्थ के चीज़ों में अपना समय बर्बाद मत करें, उसको सृजनात्मक कार्यों में लगाएं, क्योंकि यहाँ पे व्यर्थ में आपका समय बर्बाद होता हुआ नजर आ रहा है। और आपकी पेट की खराबी होगी या कोई चोट का भी भय आपको इस हफ्ते जो है वो फरवरी मास के जो अंतिम हफ्ता है, अंतिम सप्ताह है, उसमें थोड़ा सा बना हुआ है। और उसके लिए आप जो है वो ख़ास तौर पर गऊ को जो है वो मीठी चपातियाँ डालते रहें या हरा चारा खिलाते रहें, तो वहाँ पर आपको इन इसके दुष्परिणामों से जो है वो निजात मिल सकती है। तो ये था Kumbh lagna वालों के लिए फरवरी महीने का लेखा जोखा। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। If you like the video please subscribe the channel. Thanks for watching the video.